नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों जी हाँ, बिल्कुल सही पढ़ा आपने, अमेरिका ने खुद किया है काबुल पर अटैक, और वो भी काबुल शहर के बीचों बीच। इसके कारण क्या थे, अमेरिका ने ऐसा क्यों किया, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बहुत ही डिटेल से बताने जा रहा हूं। देखिए, आपको याद होगा आपसे कुछ दिन पहले काबुल एयरपोर्ट पर अटैक हुआ था, जिसमें तेरह अमेरिकी सैनिक मारे गए थे और टोटल 200 लोग मारे गए थे। लेकिन आपको उस वीडियो में मैंने ये भी बताया था कि 24 घंटे पहले ही अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी सीआईए ने कह दिया था कि जी बिल्कुल काबुल एयरपोर्ट पर अटैक होने जा रहा है, और बिल्कुल वैसा ही हुआ। मात्र 24 घंटों के अंदर एक जबरदस्त अटैक हुआ काबुल एयरपोर्ट पर। उसके बाद से ही सवाल ये उठ रहे थे कि जब अमेरिका के पास सारे के सारे इंटेलिजेंस सोर्सेज थे, सारे इनपुट थे कि कहाँ पर क्या अटैक होने जा रहा है, तो अमेरिका ने इसे रोका क्यों नहीं? तो ऐसे में कई लोगों ने कहा कि जो बाइडन एक कमज़ोर राष्ट्रपति हैं, उनके पास सब कुछ था, वो रोक सकते थे इस हमले को, लेकिन उन्होंने नहीं रोका तालिबान के डर से कि कहीं तालिबान नाराज ना हो जाए कि अमेरिका दोबारा फिर से अफगानिस्तान के अंदर इंटरफेयर कर रहा है। और इसीलिए बताया जाता है कि अमेरिका ने तालिबान को ये जिम्मेदारी सौंप दी कि ये हमला आप रोकिए, लेकिन उसके बाद हमला नहीं रुका। ऐसे में अमेरिका को भी संदेह हुआ कि कहीं ये तालिबान हमें फंसा तो नहीं रहे हैं। मतलब अगर अमेरिका पर अटैक होता है तो ऑब्वियस सी बात है अमेरिका तालिबान को ही कहेगा कि आप आईएसआईएस का सफाया कीजिए, हम आपका सपोर्ट करेंगे। तो कहीं ये तालिबान का बिछाया जाल तो नहीं था। तो खैर वो हमला हुआ, बात आई गई हो गई। लेकिन अब हुआ क्या कि आज सुबह ही जो बाइडन ने एक बार फिर से कहा कि आने वाले 10 से लेकर 24 घंटों के अंदर काबुल एयरपोर्ट पर एक बार फिर से हमला होने जा रहा है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग इनपुट हमें मिले हैं। और आपको बता दूं कि जो पिछला हमला हुआ था ना, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए थे, उसके बावजूद काबुल एयरपोर्ट पर इतनी भीड़ है अभी भी कि पैर रखने की जगह नहीं है। ऐसे में एक बार फिर से जो बाइडन पर सवाल उठने शुरू हो गए सुबह से ही कि क्या जो बाइडन इस हमले को रोकेंगे या फिर एक बार फिर से तालिबान के जाल में फंस जाएंगे। लेकिन इस बार मुझे लगता है कि जो बाइडन ने कुछ यहाँ पर स्ट्रॉन्गनेस दिखाई है। कैसे? दरअसल अमेरिका को बहुत ही स्ट्रॉन्ग इनपुट थे कि हमला होने वाला है, और इसलिए अमेरिका ने अपनी एजेंसियों को लगा दिया कि ढूंढिए उस हमलावर को जो हमला करने वाला है काबुल एयरपोर्ट पर। और पता चला कि वो कार से काबुल शहर के बीचों बीच से पहुंच रहा है एयरपोर्ट की तरफ। और उसके तुरंत बाद अमेरिका ने अपने ड्रोन भेजे जो थे प्रीडेटर ड्रोन, और उन्होंने मिसाइल लॉन्च करके उस कार पर हमला कर दिया और उस हमलावर को वहीं का वहीं मार गिरा दिया। हालांकि बताया जा रहा है कि इसमें आसपास के कुछ लोग भी घायल हुए हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि वो हमलावर मारा गया है और काबुल एयरपोर्ट पर अटैक का खतरा अभी के लिए टल गया है। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो बाइडन इस चीज़ को अब समझ चुके हैं कि कहीं ना कहीं तालिबान इन्वॉल्व तो है और इसीलिए उन्होंने तालिबान को इस ऑपरेशन में बिल्कुल इंक्लूड नहीं किया। उन्होंने खुद अपनी सेना को भेजा और उस हमलावर को एलिमिनेट करवा दिया वहीं का वहीं। हालाँकि इस मामले पर अभी इतनी अपडेट थी, जैसे कुछ और चीज़ें निकलकर सामने आती हैं, मैं तुरंत आपको वीडियो बनाकर सूचित कर दूँगा। फिलहाल में इतना ही। Thank you very much for watching video.